हेलो स्टूडेंट्स वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल स्टडी विद हितेश सर्ड आज की इस वीडियो में डिस्क्रिस करेंगे क्लास फॉर्थ जीके और इसकी यह वाली बुक हम कवर करेंगे और इसके 8 चैप्टर इस वीडियो में कवर करने वाले हैं जो की फुल स्लेबर से आपका दिसम्बर के लिए हैं ओके फॉर दिसम्बर इग्जाम्स यह फुल चैप्टर होगा ओके तो लेट्स स्टार्ट इस वीडियो चैप्टर कौन से कवर होने वाले इसमें वो पहले देख लेते हैं फर्स चैप्टर अक्वाटिक प्लांट्स पॉर्स ओफ इंडिया दा वर्ल्ड ओफ इंवेंशन एनलोजी इंसेक्ट्स वेर इन इंडिया स्ट्रेंज क्रेचर एंड ग्रेट साइंटिस्ट यह सारे चैप देता हुगा कि फुल मार्क स्ही आएंगे अगर आपने ये वीडियो अच्छा से जीए च देखिए तो पूरी वीडियो देखना यह कुछ students के नेम हैं जिन्होंने comment किया था मैंने बोला था कि comment करो वीडियो में और कुछ students ने comment किये थे उनके नेम में बता देता हूं नेम के मंदर्विंदर सिंग कुलविंदर गोर्टीं साथ नेम कोड़ा आइडि एं 해 में मिन्होंने उनको बोला था कि अपना रीयल नेम क्या था में बताना और जिनके नहीं रियर नेम और नेक्स्ट अभी जो कमेंट करोगे उसमें बताताना ठीके सो वीडियो में कमेंट करके अपना नाम जुरूर बताना था कि मैं नेक्स्ट वीडियो में उनका नाम भी एड करूँ ठीके कमेंट में अपना नेम और जो भी में कॉशन बुशन का उसकी आंसर क्लियर ओके सब्सक्राइब करते हैं यह वीडियो तो लेट्स स्टार्ट इस वीडियो उके स जैप्टर अक्वार्टिक टाल करने से पहले हम ने हैं WA एक्या देको अक्वाटिक मीमस जो पानी के अंधर हो गहें और प्लफस मीन्स पानी के इंधर होने वाले प्लांट्स अप्वाटिक से रिग्स फानी में होते हैंuchenकना पैनी में होगे lotus हो गया water chestnut और भी काफी से प्लांट्स है जो पानी के अंदर होते हैं इनको ज्यादा पानी चाहिए अगर जमीन पे लगाएंगे अर्थ पे तो नहीं होगे पानी में होने हैं clear और यह ही आज हम करेंगे चैप्टर सबसे पहले जान लेते थोड़ा बहुत अक 220 बारे में जोती है एक अकवायटिक र्रांट्स के बारे में हएatoriड्रो फाइट्स हाइब hydrophytes भी इनको बोला जाता है hydro means water ठीक जहां पर hydro ने meaning इनका meaning होता है water and phyts का meaning होता है scientific term में plants so कौन से plants होगे the plants which live within watery environment okay वो वर इप्लांट जो watery environment में रहेंगे जिसमें पानी काफी सारा होगा पानी ही पानी जैसे for example lakes ठीक है lakes में होगे pond होगे river जहां पर पानी काफी सारा collect होगा जैसे आपने देखा होगा कोई हसली यह जहां बटा लागी ठीक है तो वहां पर भी काफी सारे plants होते हैं okay वो सारे aquatic plants है second in the ecosystem aquatic plants serve as food and habitat for animals living in the sea देखो ecosystem क्या होता है जिसमें काफी सारी role play करते हैं अले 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 organisms like animals birds plants trees etc okay सारे humans भी so ecosystem का हम भी एक part हैं तो ecosystem aquatic plants क्या करते हैं food का काम करते हैं और habitat habitat means रहने का जगा जैसे हमारा घर है okay food and habitat का काम करते हैं animals के लिए जो sea के अंदर रहते हैं for example कुछ fishes होगी जा कुछ और जो भी इसमें आगे crocodiles आगे जो भी aquatic animals हैं okay aquatic then aquatic plants prevents shorelines ponds and lakes from eroding by providing soil stability अब aquatic plants का और क्या advantage है कि यह क्या करते हैं कि जो किनारे हैं pond के लेक के जहां सी के ठीक उनको shoreline बोलते हैं उनको एक रहते stability provide करवाते हैं ताकि उनका क्या हो जाए soil erosion okay soil erosion क्या होता है कि जो मिटी अपने अपने साथ पानी जो होता है मिटी अपने साथ लेकी चले जाता है तो वह अगर घास होगा वहां पे कुछ plants होंगे तो वह क्या होगा soil erosion नहीं होएगा clear good okay so now first question the flower of this plant is a national flower of Bangladesh ये वाला फ्लावर जो है फूल national flower है बंगलादेश का so बंगलादेश का national flower कहों सा है water lily okay water lilies आता national flower of Bangladesh so ये उसकी picture है how beautiful is it right okay so first answer water lily second the flower of this plant is a national flower of India ये वाला plant का जो है national flower है इंडिया का ये तो सबको बताना चाहिए हमारा national flower कौन सा है lotus और हिंदी में इसको बोलते है kamal ठीक है kamal का फूल okay lotus और ये देखो picture इसकी बहुत ही beautiful है ठीक है okay third question the water plant this water plant is considered the worst water weed in the world worst क्या होती है सबसे बुरी ठीक है bad होता ना bad से भी बुरा क्या होता है worst सबसे गंदा सबसे बुरा प्लांट जा वीड वर्ल्ड में ये वली है इसका नाम बताना है तो इसका नाम है water hyacinth okay water hyacinth क्यों इसको सबसे बुरा कहते हैं एक और क्यों बताके इसको बुरा कहते हैं क्योंकि ये fastest growing weed है fastest सबसे जल्दी ग्रो कर जाती है मेंस अगर एक दो आपने प्लांट लगाया ना तो इसने एक दो दिन बाद काफी सारी अपने प्लांट ग्रो कर लेने एक मालो एक रिवर में एक प्लांट है इसने जल्दी अपने आपको विर्वर कर ले नहीं है अब अच्छा वआ बुरा हुआ जएक हो एिसने पोड़ी पूरी जाजे लिए इतना सारा पानी दिक रहा तो इसके इसके अलों मर जाएंगे क्लियर इसको बोलते हैं वर्स्ट वॉर्टर वीडि इन दे वर्ल्ड और एक और बता बात बता इसको बेगाकफ थे टेरो फ्ट्र बैगोल मीज्वेस्टर फीज़ल के क्या रही है क्याता है यह बहुत सारा शाहुता है पर सारी जो डेल्टा है न हमें पाता न डेल्टा गहां पर सुंधरबंज में तो वहां पर बहुत जादा ग्रोग करता है और वहां पर सारा कबर कर लेता है यह बड़ी जल्दी तो इसका अंसर ए वोटर हासिंत वोस्ट वाटर वीड इन दा वर्ल्ट नेक्स्ट इस प्लांट हैज इटेबल नट लाइक फ्रूट विद फोर शार्प बार्ब स्पाइन्स इसका फ्रूट कैसे होता है नट लाइक नट मींज जैसे हम खाते हैं आर्मंड्स होगे चाल दूसरी होगे अख्रोट होगे ठीक है वो सारे नट में आ जाते हैं वो सारे ड्राइफ फ्रूट वगेरा यह भी उसकी में आता है इसका नाम है वोटर चैस्ट नट ओके वोटर चैस्ट नट यह भी रिवर में होता देख लो पॉंड बगेरा में जिसको तला बोलते हैं उसमें ठीक होता है नेक्स्ट इसकी एक्सपरानेशन ठीक है वो तो देख लिए हमने कि कैसे होता है अभी मुझे बताओ कि आपने कभी यह वली चीज़ देखी है कभी मार्किट में कभी खाई हो ऐसे होता है ब्लैक कलर का और इसको बोल करके हम काते हैं मोस्ली इसको ड्राइफ फ्रूट ही ब प्रिक्चर अपने पेरेंट्स को दिखाओ उनसे पूछना इसका नाम क्या है और वो इनका नाम क्या बताएंगे सिंगाड़ा ऐसा ठीक है सिंगाड़ा सिंगाड़ा बोलते हैं अगर नाम भी बताओ तो उनको पता चल जाएगा क्लियर सो यह भी किस से आता है यह वोटर चैसनट पाणी के अंदर उसको तलाब में होता है गंदी जगाए पे होता है लेकिन बाद में उसको साफ करके दो के फिर सेल करते हैं इस फ्लोटिंग प्लांट्स लाइट ग्रीन लीव्स आर इतन मेलीन सैलेड अब यह वले प्लांट की जो जो पते हैं जो लीवस हैं वह शक्या लीवस हाथ करते हैं जो थोड़े ऐयो ही जो आर अधिय। तो फ्लोटिंग प्लाम जो जो बाद बेट हैं जो इंग अब यह बड़ा जो वीड इना इसको किसके लिए यूज करते थे गाइट कर सकेए जैसे कुछ कुछ लिखना है जैसे आपने आपने नाम किसी का नाम हर्मन होगा हर्मन लिखना है ठीक है तो वह लिकश सकते रे pen तो होते नहीं थे था pen pencil तो फिर किसके जो ink होती थी उनके पास जहां black kajal type होता था उससे करके लिख लेते थे और यह वली इसकी sponge use करते थे ठीक है इसकी leaves बड़ी पतली-बदली leaves है बड़ा अच्छा लिखा जाता था इसका नाम है papyrus papyrus clear what is the name of this plant is papyrus थोड़ा ताफ फे लेकिन प्रैक्टिस करने जा जा जाएगा papyrus okay okay students your first chapter has finished अब next chapter प्याते हम ports of India India की ports की बात करेंगे अब मुझे आपको कुछ students को नहीं पता होगा की ports क्या होती है okay तो मैं सबसे पहले वह बताऊं को ports क्या होती है दिखने में यसी है ठीक है लेकिन आपको पता नजेए detail में कि what are ports okay और इसकी importance क्या है तो इसके लिए मैं आपको बताता हूं ports of India ports are the destination of ships ठीक है ship का पता है आपको जो समुंदरी जहाज होता है ठीक है ships उनको बोलते हैं तो उनकी destination destination means manjil जो जहां पर रुकते हैं अब इनका काम क्या है इस फसिलिटेट sea transportation सबसे पहले क्या जाते है sea transportation sea means समुंदर transportation means जैसे हम ट्रक वगेरा यहां पर रोड भी लेके जाते हैं वैसे sea में ट्रैवल करना है तो वो ports पर आगे रुकते हैं जैसे यहां पर bus stand हो गया railway station होगे वैसे वहां पर क्या होगा sea sorry port तो port पर आगे ship रुकेंगे वहां पर जो container होते हैं बड़े-बड़े container उसमें आपका खाने पेने की चीज़ें bikes cars वो बाहर से इंडिया लेके आनी है इंडिया से Canada, America, USA, Australia वहां पर बेजनी है तो सारा काम कैसे होगा through the help of by the help of ships अब ships क्यों क्यों use करते हैं देखो airplane में जो होता है na airplane उसमें इतना ज्यादा luggage ना सकता है इसमें जो ships उतने बहुत बढ़े होते around 300 feet इससे भी जाता होते हैं लेकिन मैं आपको average बिताता हूं 200-300 feet लंबे होते हैं और उचाई में around होते हैं 5-10 floors ठीक है अगर कोई घरदे का आपने 5-10 floors इतने उचे होते हैं सो बहुत जादा height होती है बहुत जादा लंबे होते हैं सो काफी सारा यह है goods एक साथ अपने लेकित जाते हैं goods so goods मैंने बोला है goods means यह नहीं जो स्कूल में आपको goods मिलता है goods means material okay so import of goods across the world होता है export and import आपने सुना होगा ने export and import का business है तो इसी से ही होगा okay good अब मैं एक example बतातुम मालो सोनाली का ट्रेक्टर आपने सुना है सुनाली का ट्रेक्टर बाहर बेजने है ठीक है मालो अमेरिका अफ्रिका कहीं भी बेजने है तो वह कैसे बेजेंगे by ships okay plane से नहीं बेजेंगे उसको ट्रेक्टर को ships की हल्प से बेजेंगे काफी हैवी होता है, जैसे oil ट्रांसपोर्ट आता है बाहर से, वो भी ships से ही आता है, अब यह फिल कोस्टल अरिया पर देखो यहां पर पाकिस्तान है, यहां पर यह वाला अरिया नेपाल और यहां पर है चाइना, ओके? यहां पर चाइना है, तो अभी पोट्स हैं वो कहां पर होगे पोट्स होगे सिर्फ कोस्टल एरिया पर यहां पर बस इस एरिया में clear और यो पोट्टे जैसे कांडला पोट होगी युवाहल नेरु पोट पोट्स है तो इन सब को में डिसक्स करेंगे लेकिन होगी कहां और बाहर बाहर ही ठीक है यह देख लिक्स पिक्चर में ओ थोड़ा है फोड़ा है फोड़ा हो जाएगी आपको ठीक है मुबाई पोट गोवा पोट मैंगलोर पोट यह सारी हम पढ़ेंगे पोट्स clear कि अनद आएयर को के सो फ़ोट कोशन वन रिमीजर अन ओलुपोरें मोडरीं और दी आю कि वैस्टन पोस्ट कास्ञ रिक्या ओए इन शल्सव आ और ऑब भड़ी जो पोट मोंसी है को है नावा शेवा पोट नहावा शेवा बिस आपकोट ग९् connectivity ठीक थोड़ा सा बोलना है नहावा शेवा पोट और यह कहां पें यह है मुंबवए में को ऑके मुंबई मुंबई म कता ने आपड़ा आपार इसना इंसलेक एब होरा है इसको करो चाओर प्रवाइड तो एक वान मिनिट्ट ओके ठीक है ऐसे अब हुम्मारा पंजाब है यहां पर ओके और हुमारा एरिया है नोर्थ ओके नीचे साउट यह वला हो गया इस्ट एंड यह हो गया वैस्ट ओके नोर्थ नोर्थ साउट इस्ट वैस्ट और यह वैस्टर साइड पर और वैस्टर साइड पर यहां पर क्या है यह वाला महारास्टर है और महारास्टर गेंदर यह वली जो जोहाला नहरू पोर्ट देखा रहे हैं यही क्योंसी पोर्ट ह नावा शेवा पौट कहां पर ये मुंपई में clear obligation clear होगी आपको okay next one of the major ठीक है ये वड़े clear कर दिया मैंने next question अब नावा शेवा पौट के बारे में थोड़ा हो जान लेते हैं it is also known as the Jawahala Nehru the Pandi Jawahala Nehru port Pandi Jawahala Nehru क्या थे है चाचा नहरू इनको बोलते हैं ठीक है and the largest container port in the India next one of the finest port in Asia Asia में इसको Asia भोलते हैं ठीक है one of the finest port in Asia formerly under the Portuguese possession ठीक है ये port कौन सी है ये Portuguese की possession में थी okay Portuguese means जो पूर्ट गोल से आय थे पूर्ट गोल तो उनकी possession में क्यूं क्यों क्यों पहले गोवा था ना गोवा पहले पूर्ट गीस के पास था हमारे पास नहीं था about that search कर लेना एक बार तो वह बाद में आया इसलिए ये जो port है बाद में इंडिया के पास आई पहले किसके पास थी ऐओओट जीग्षाइव टीकियो मर्मा गोव्पों इसके कॉर्ठ स्पहलीं हैं यह वर हमीं जो गदा मजज़ कोड़ कि फ़ाव पास इसके पहलें को यूँ हैं हैं Rede यह new port developed in the Gulf of Kutch, new port developed हुई है in the Gulf of Kutch, अब Gulf of Kutch का है, Gulf of Kutch है गुजरात में, गुजरात में है Gulf of Kutch और Kutch एक district है वहां का, जैसे गुर्दासपूर यहां पे district है, वहां पे वैसे ही Kutch एक district है, और वहां पे कौन सी new port बनी है, कांडला port, ओके, कांडला port, यह new port क्यों बनी, क्योंकि पहले यह port थी न, जो पाकिस्तान के वहां उस साइड चली गी, जो पहले port थी, वो पाकिस्तान के पास चली गी, फिर हमें new बनानी पड़ी एक, after partition, ओके, तो यह क्या है, इसका नाम क्या है, कांडला port, कहां पे यह, Gulf of Kashmir, the third largest port in India, the third largest port in India, with an artificial harbor, अब इसका artificial harbor है, artificial का मेनिक आप को बता है, नकली, harbor means, यह जो वाली place है, यहां पे ships आगे रुखते हैं, okay, यहां पे means, यहां पे डोक होता है, यहां पे सारी container रखे जाएंगी, वो harbor है, तो वो artificial है, artificial क्यों, क्योंक इना, खुद हमने रखा है, means, natural नहीं है, किसी के अंदर बन गया, हमें थोड़ा बहुत, modify करना पड़ा, थोड़ा बहुत, पानी, थोड़ा shift करना पड़ा, उसकी direction को, ताकि, उसमें पानी आसे, क्यों, पानी तो चाहिए, ships के लिए, तभी तो ships चलेंगे, okay, तो इसका ना of India, India की सबसे बड़ी port, the largest port of India, और यह देखो, containers कैसे रखे होई, और यह सारी containers कहां जाएंगे, ships के उपर, और ships के उपर यह आने के बाद यह जाएंगे, इंडिया के बाहर, और जो आएंगे, इंडिया के बाहर से ship आएंगे, वो container यहां पे unload होगे, और यहां पे रखके, फिर यहां पे train से एंड ट्रक से आगया आगे travel करेंगे, यहां पे इसको भी material चाहिए, clear, and now question, the largest port of India, and it is Calcutta port, या Kolkata port, अभी यह Kolkata port है, ती के spelling Kolkata गही है, okay, six question, and यह last question है, maybe, yeah, the 10th major port in India, इंडिया की दस्वी सबसे बड़ी port, उसका नाम क्या है, ट्यूटी कोरिन port, okay, ट्यूटी कोरिन port, और यह कहां पे, यह है, Tamil Nadu में, Tamil Nadu, clear, और यह last वाली, जो Calcutta, Kolkata port थी, यह कहां पी थी, यह वेस्ट मुगोल में, ठीक है, वेस्ट बेंगोल, clear, यह, now, वो chapter खत्म हो गया, अब next chapter, the world of invention, okay, बढ़ा important chapter है, और सबसे interesting chapter, science है, okay, क्योंकि invention से हम घिरे हुए, invention बहुत साधा हुए, जैसे for example, internet, सबसे बड़ी invention, कौँसी, internet, internet नहीं होता, तो आज मैं video record करके आप नहीं देख पाते, internet नहीं होता, तो आप facebook, instagram, youtube, कुछ भी नहीं चला पाते, कोई chatting नहीं, कोई search नहीं, गूगल पे nothing, okay, so internet is a biggest invention, सबसे कैसे तो ज़्यदा, लेकिन mobile में इसमें आएंगे, computer आएंगे, सारे technology डिवल्प होई है, ठीक है, TV, computer, mobile, pants, सारी invention अच्छी है, अपनी-अपनी coding से, लेकिन सबको connect किस नहीं कर दिया, हमें पूरे world के साथ किस ने connect किया, internet ने, ओके, yeah, okay, the world of invention, so invention of various useful things has made our life easy, comfortable and enjoyable, देखो, काफी सारी अच्छी अच्छी चीजों ने हमारी life के कर दिये, easy कर दिये, comfortable कर दिये, and enjoyable कर दिये, clear, invention example, आपल, TV, computer, mobile, pens, etc, thermometer, telescope, जो भी आप देख रहे हो, LED bulb, printer हो गया, headphones, कुछ भी लगा लो, ठीक है, सारी invention है, और यह किस में word आता है, discovery, discovery और invention में का difference है, discovery जब हम चीज की करते हैं, वो पहले ही होती है, अर्थ पे, for example, iron, ठीका iron, iron, पहले, maybe, जमीन पे होगा, अंदर होगा, हमें मिला नहीं होगा, लेकिन बाद में मिल गया, ऐसे gold, पहले नहीं था, बाद में मिला, ऐसे planet से, हमें पहले यही पता था, की को, दो, चार, बलन हैं, बाद में फिर और, हम क्या कहते हैं, discover करते हैं, discovery of black hole, discovery of pluto, बहुत सारे, ठीक है, वो discovery हो रही है, invention का है, जो पहले हमारे पास, जो थी, जो discovery हमने की थी, उसको ही हमने कुछ अलग तरीके से use करके, कोई नए चीज बना दी, जैसे हमारे पास mercury थी ठीक है, mercury हमारे पास थी, mercury को हमने use करके, क्या बना दिया, thermometer बना दिया, जैसे हमारे पास lens थे, lens ही हमने use करके, telescope बना दिया, clear, so invention आईगी, तो हम बात कर दिए, inventions की, okay, so first question, printing press was invented by, printing press was invented by, printing press को किसने invent किया, miss, किसने खोजा, किसने design किया, किसने बनाया, तो उसका नाम था, जे, गुटन बर्ग, जे, गुटन बर्ग, ओके, और इसका पूरा नाम है, जो, जोहान, इसका पूरा नाम है, जोहान, जोहानेस, गुटन बर्ग, ठीक है, आपने पूरा लिखना है नाम, जोहानेस, और नीची वाला, गुटन बर्ग, ठीक है, इसने क्या किया था, invent, printing press, प्रिंटिंग प्रेंटिंग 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 इसे नाम रोच नाम है जोशफ नाइप्स यह वाला नेम नाइप्स और क्याम्रा इसने इंवेंट किया उस सबसे पहले क्याम्रा पते कि क्या सा था वो उस बहुत बड़ा था राउंड लाखा लो जिसना आपका बड़ा क्रिप्टर टेबल है उससे बढ़ा होगा ओके अब कितने चोटे हैं सो बैटरी वोज थर्ड कोश्चन इस बैटरी वोज इन्वेंटेड भाई कौन सी बैटरी की बात हो रही है जो आपके घर के बैटरी होगी यह एकसाइट की होगी मेभी कि किसी और कंपनी के होगी mikrodecker उन्वेटर के साज बैटरी लग रही है जिसमें सबसे पहली क्या करें है हम एलेक्रिसिटी स्टोर करेंगे बैटरी के काम क्या है एलेक्रिसिटी स्टोर करना जब पावर कट होगा होगा जब चाहिए door battery was invented by Alexandro किस ने invented की थी Alexandro इसका पूरा नाम था Alexandro Volta Alexandro Volta बट आपकी book में पूरा name नहीं इसलिए मैंने Alexandro यह बस लिखाए क्लिके Alexandro पूरा नाम Alexandro Volta बट आप Alexandro यह करो 4. Thermometer was invented by इसका बड़ा easy है Thermometer was invented by Thermometer को किस ने invented की या इसका नाम है GD Fahrenheit ठीक है GD Fahrenheit आपको पता है ना आप जो Thermometer से temperature चेक करते हो तो आप मारी body का temperature कितना चाहिए 98.6 ओके और 98.4 इतना round होता है ठीक है वो किसमे आता है Fahrenheit में और जो जी दिख रहा है यह वाला 36.66 है यह Celsius में है तो इसकी नहीं बात हो जी इसने Thermometer invent किया था उसका नाम था जी डी फारन हाइट ओके जो आप बिदाता है नो temperature आपका 100 degree हो गया है आपको fever हो गया है तो वो Fahrenheit में बताती हो आप ठीक है 100 degree Fahrenheit Clear Good Telescope was invented by Telescope किस ने invented किया सबसे पहले में बताता हूँ Telescope का function क्या है ठीक है ऐसा होता है Telescope और इसकी help से क्या करते हैं जो planets है Sun है Stars है उसको देखते है यहां से देखना होता है और यहां पर lens लगे हैं काफी सारे Clear और इसको discover किया था Hans Lippers यहां पर थोड़ा spelling में एक S आएगा R के बाद बताता हूँ कैसा है Hans सही है बाद में आएगा L I P P E R S H E Y Clear So R के बाद S भी आएगा Lippers है Hans Lippers है So यह telescope इसने discover किया था मैं आपको इंट्रस्टिंग बता देता हूँ बात बता देता हूँ जो शुशांत राजबूर था ना जो एक्टर है तो उसके पास भी यह telescope था और उसने मून पे अपना plot लिया हुआ था और वहां से अपने plot को देखता है अगर आपको पता गो शुशांत की मूवी यह को बताना कमेंट सेक्शन में थी कमेंट करना उसकी मूवी का नेम आपने देखिए शुशांत सिंग राजबूत की ओके शुश्त रेडियो वोज इन्वेंटेड भाई ठीक ऐसा होता है FM रेडियो इसको किसम ने इन्वेंट किया था G. Marconi G. Marconi ने इन्वेंट किया था रेडियो आजकल रेडियो को सुनता है नहीं लेकिन पहले काफी सुनते थे आपके elders आपकी parents और grand parents वो काफी सुनते थे रेडियो के ओके नाव जो last chapter ठीक है analogies का मेनी क्या होता है similarity जो similar होती चीज़े जैसे आपके बाई वहन एक जैसे दिखते हैं तो वो similar होगे ठीक है so analogies analogies word आया analogies है A-N-A-L-O-G-Y analogy क्या होगा इसमें the comparison compare करेंगे similarity जो similarity जो को compare करेंगे the comparison of one thing with another which has similar feature is known as analogy इसको analogy नहीं बोलना है analogy analogy analogies okay जैसे हम आगे पढ़ेंगे देखो first Tamil is to Tamil Nadu as Telugu is to dash देखो जो Tamil है वो Tamil Nadu की क्या है official language है official language of Tamil Nadu is Tamil and Telugu है Tamil Nadu की official language है ऐसे ही same similar क्या आगी Telugu जो है Andhra Pradesh की official language है clear? very good second question Patna is to Bihar as Lakhnau is to dash देखो Patna जो है न Bihar की capital है okay Patna is a capital of Bihar as Lakhnau is a capital of Lakhnau किसकी capital है उत्तरपरदेश okay UP की UP की capital है Lakhnau clear इसका answer क्या आएगा Lakhnau इसको blanks में लिख लेना उत्तरपरदेश उत्तरपरदेश को UP भी बोलते हैं और UP में क्या है आगरा आगरा में ताजमहल okay 3rd Yamuna Is To Delhi As Guamati Is To Dash जो Jamuna क्या है एक river है यह वली river ठीक है यह Jamuna है यह वली Jamuna है river Jamuna river कहां पर होती है Jamuna river sorry यह वली Jamuna है यह Jamuna है और यह कहां पर होती है Delhi में इसे जो घुम्ती है घुम्ती रिवर कहां पे होती है लखनाओं में ठीक अभी लखनाओं किया था न यह लखनाओं किसकी केपिटल दी यूपी की तो वहां पे क्या होगी गुम्ती रिवर और दोनों ही ट्रिब्यूटरी है मेंल रिवर नहीं हैं इस विश्मेंट की उसके निकली है वेक्षेक अगे काफी सारी कोश्चन नहीं दिक्त क्वेस्टेटाइब अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे बहुत करना वीडियो करों अपने फ्रेंड के साथ लाइक करो और और comment करो ठीक है सारे कुछ करना है और subscribe तो बिल्कुल करना ही करना है क्योंकि आगे बहुत सारी वीडियो आनी है GK की और सारी वहां से देखनी है Okay Finland is to Parliament Finland is to Parliament as Columbia is to देखो Finland में क्या होती है Parliament और Columbia में क्या होती है Columbia में Congress Okay यह Finland की Parliament है और यह Finland की Parliament और यह Columbia की Congress ठीक ऐसे दिखते है अंतर से अब मुझे comment section में बताओ कि India की Parliament का नाम क्या है ठीक है Last जो आपके एक्जाम होए थे उसमें question आया था What is the Parliament of Name the Parliament of India ठीक है India की Parliament का नेम Comment में बताओ बड़ा ही easy है Okay Parliament of India Okay Next question Taj Mahal Is to Agra Taj Mahal is to Agra As Hawa Mahal is to Dash ठीक हो Taj Mahal अभी मैं ने बताओ था कहां पे आगरा में ठीक है यह Taj Mahal है और यह आगरा में ठीक है Taj Mahal आगरा में बहुत ही ज्यादा beautiful place है एक बार जुरूर विजिट करना Okay कहां पे यह आगरा में और अगरा कहां में जूपी में डैली से जादा दूर नहीं है आगरा विजिर कर ले ना ताजमेल वहां पे का ताजमेल किसने बनवाया था शा जहाने And howah mahal is to जैपूर ठीक हावा mahal कहां यह वला हवा महल है यह है जैपूर में जैपूर जाओ तो हवा महल जुरूर देख क्या ना अब इस इंट्रस्टिंग एक बात बता रहते हूं इसको हवा महल क्यों क्यों कहते हैं किसमें काफी चाहिए हवा चलती है नहीं इसको हवा महल इसलिए कहते हैं because of its temple जो यह 5th floor है इसके 5th floor है 1st floor, 2nd, 3rd, 4th and 5th यह सबसे जो उपर ओला फ्लोर है यहां पर एक temple है और वो temple का नेम है हवा मंदीर ओके temple का नेम क्या है हवा मंदीर ओ हवा मंदीर की वज़ए इसका जो जो इसका महल का नाम है ठीक है जो पहले से इसका नाम पढ़ गया हवा महल clear very good so इसका right answer आएगा जैपूर जैपूर में ह हवा महल वेद व्याज इस्टू महा भारत ऐस वालमी की इस्टू डैश देखो वेद व्याज के महा रिषी वेद व्याज थे जिन्होंने महा भारत लिखी थी okay लिखी थी actually श्री गिनेशा ने okay बट बोली किसने थी वेद व्याज साने clear किया है सो वही बोला गया है वेद व्याज इस रिलेटर टू महा भारत महा भारत वेद व्याज महा रिषी ने लिखी थी ऐसे ही वालमी की नहीं क्या लिखा था जो महा रिषी वालमी की है उन लिखी थी रमाइना जी है महा रिषी वालमी की है ठीक है आपने रमाइना यहां पर स्पेलिंग थोड़े रोंग होगे हैं elephant E-L-E-P-H-A-N-T elephants ठीक है जो वाइट एलिफंट किसके लेटर दे थाइलेंड के कैनेडा हैं जो जो ब्रदर और सिस्टर एंटा में कमेंटर में देखते हैं किसके सबसे जएदा ब्रदर और सिब्लिंग्स और पेरेंट्स कैनेडा में जो जिनके अस्टेलिया में वो अस्टेलिया लिख देना है okay so land of maple is known as Canada Canada को land of maple गहते हैं okay maple क्या है इसका leaf है यह पत्ता है यह वहला पत्ता ओके यो सेंटर में दिख रहा है इस maple leaf होता है तो इसमें काफी सारे होते हैं यहां पे trees और पत्ते होते हैं so land of maple is Canada 8th question क्विट इंडिया मुमेंट ठीक है क्विट इंडिया मुमेंट थी क्विट इंडिया ठीके मुमुट चलाई थी किसने चलाई थी महात्मणधीं ने क्विट इंडिया झाए इस तो मात्मणधी तु महात्मणधी च्रम आज अराम harvest धाश तो डैश जुबाला नहरू का ठीक है इनको चाचा नहरू बोलते है कि नाइन्थ गंगा इस टू इंडिया एज हुआंगु इस टू डैश देखो द गंगा गया एक रिवर है ठीक है गंगा रिवर स्टार्ट होती है और इनेट होती है फ्रूम गंगोतरी इंदा हिमाल्यास तिबत में और इंधिया रिवर्ल में पूर्ण है करका वाइं चैना में चैना का ये इसक Anadab कैसा एक स्वेस सवाप्टायारि में ओके यालो रिवर भी बोलते हैं इसको चाइना में ऐसा कलर होता है वैसे रिवर का जो साफ़पानी होता है देंगे इनका मड़ी वाटर है ठीके वोटर कैसे मड़ी है जैसे होता है मिट्टी में काफी घुला होता है तो वह क्योंगी कि यहां पर नम मिट्टी ही ऐसी है तो को बोलते हैं फांगु इस रिलेटर टू चाइना और चाइना को यालो रिवर भी बोलते हैं क्लियर है ता हिमाल्याज आर्ट टू एजिया एज इंडी आर्टू एजिया में एजिया में एजिया में पूरे एजिया में फैले हिमाल्याज ओके हिमाल्या की जो टॉमोस्ट है यह हमालया जो हमालिया जो टॉमोस पॉइंट है सबसे ऊची जो चोटी है ठीक है वह क्या है मांट एवरेस्ट मांट एवरेस्ट इसकी काफी जादा है ठीक है और ऐसे जो एंडी जो है एंडी कहां पर मिलते हैं में स सौ जांत कहले है के कैरे कहा है bunny हमाले स्टे ऑैज्म के बारे में हम थोड़ा जानले हैं क्या होते हैं इंसेक्ण क injustice 타 fiscal टै ईघ्मल्स छोटे पहले अनिमल्स है त्यस्ते हैं ज्छेलिंके और वह सरे इंक होंते हैं जैसे ब्ल्कुन एंड एंटीने, एंटीने means यह वली चीज, आगया वली, एंटीना, ओके, यहाँ पर भी एंटीना, और यहाँ पर हनी बी के भी एंटीना है, इनके उपर जो उपर हला हाड, जो कवर होता है, वो गया होता है, हाड होता है, और उसको क्या बोलते है? ौके, इसमें से हुछ तो हलफुल होते हैं, फर अग्जामपल हनी भी, ठीक है? भी से हमें क्या मिलता है? हनी मिलता है, सो यह हमारे लिए क्या है helpful है पर कुछ जो होते है काफी dangerous है for example यह यह होता है लोकस्त जिसको टिड़ा भोलते है यह तिड़ी बोलते हैं यह हमारी सारी क्रोप से न सारी फसल को खराब गर दती है कोई भी राइस हो गया वीट हो गया सारा कुछ पैडी खराब कर दते हैं और इस लाज ब्राउन इंसेक्ट विद विंग्ज इडिस फांद इंडार केंड टी ब्लीशी ठीक है बड़ा ब्राउन कलर का फिंग इसके साथ है इंसेक्टे जो डार केंड़िव्लिश्ट भी उता है पिक्चर में आपको दिखरें कोन है यह वैरी गूड कोरेज गए वारी जो कि बिल्कुल correct है उनके नेम लेता हूं किसने किसने सही बताया था कर्ण वीर सिंग कर्ण वीर सिंग सेकेंड जस्मीन को इन तीनों ने correct आंसर बताया कि Parliament of India इस संसत भावन आज मैं कुशन पूशूँँगा उसके वी जो आंसर देंगे मैं next वीडियो में डिसकस करूँगा उनका नाम नेंगा और second मैंने question पूशा था किसके relatives Canada में और वो नेम थे जो उनने reply किया अगें करनवीर सिंग इन इसने दोनों के आंसर दिये सेकेंड बटी साब थर्ड अपन इस अपन जोत कॉर एंड फॉर्थ निमरत संदू ठीक है यह सबी ने इसका comment section में answer दिया था और आज भी question पूशूँँगा उसका comment section में अंसर देना आपन सबने ओके फिर ने नेक्स्ट वीडियो में वह डिसक्स करूंगा उनके बारे में ओके सेकेंड कोश्चन इट फ्लाइज इन बीग स्वार्म ठीक है क्या करते हैं जूंड में ठीक है ग्यादरिंग एक साथ उड़ते हैं बड़े-बड़े इट डिस्ट्र कोश्ट वाता इनके अटायक हुआ था मिल्यूंज में लाखों में को रोड़े एक साथ आगे थे और सारी क्रॉप खराब कर दिए राज़तान में पञ्जाम में एंड अफ्रीका से ऐसे थे ठीक है ग्रूप में आते हैं और काफी सारी फसल खराब की इन्होंने नियूसमे ंखे रखेवे हैं। It sucks the blood from the body. और, बोडी से खून कूज ते हैं। सक करते हैं।owㄩ में इंको कूलते हैं। वावस यह माते होते हैं। इसे इंयूटि निकाल के इतनी बढ़ी फ्रसट इट्स स्टिंग किस्ट्रेस पोजन too घंग आथा चाहिए घुटयदूग कहने भाघि यहे स्ट्रेस पने लिए य्टिव सॉप माझे हो लाइए कुआध Let to the are the । अगर अगरम्स कर लेगी काट लेगी सिट्रीग स्ट्रेस केALRण T जो होता है इसका डंग से डंग मारेगी तो क्या हो स्वैलिंई हो है इसके इंहर अ कर है अगर है इसके घ्लिंग किस्ट कुछ अगर रसी यह खुद ऐसे रब करें ऐसे ऐसे मूव करें तो क्या होगा इट क्रेट से चिर्पिंग साउंड ठीक है कि चिर्पिंग साउंड तो इसका नाम क्या है इसका इंसेक्ट का इसका नाम है क्रिकेट ओके यह क्रिकेट गेम की बात नहीं हो रही है क्रिकेट इंसेक्ट की बात हो ये इसका नाम ही cricket है और मुझे comment section में बताओ कौन कौन cricket खेलता है और जो cricket खेलता है वो मुझे बताना क्या है कि कौन bowler है ठीक है bowling कोन करवाता है अच्छे से and batting कोन करवाता है कौन batsman है और कौन bowler है और कौन all-rounder है all-rounder means जो batting bowling दोलों कर लेते हैं बड़ी अच्छे से all-rounder ओके ये मुझे comment section में बताना है सबने फिर मैं next video में उनका नाम लेकर बताऊंगा next question it is it is found in Africa its bite causes yellow fever कहाँ पे मिलता है ये वाली fly ये मिलती है एफ्रीका में इंडिया में नहीं मिलती है कहीं नहीं आप देखोगे ये वाली fly और ये yellow fever होता है इसकी वाजा से yellow fever कैसा होता है इसमें भी काफी high fever हो जाता है और भी काफी जारे इसके symptoms है और skin से yellow kernel निकलता है इसलिए इसको yellow color बोलते है yellow fever और ये fly का नाम क्या है cc fly okay इसको t silent है so cc fly cc fly yellow fever इसकी जाजे होता है next study of insects is called अब सारे insects हमने पड़े अब इनकी जो study है ठीके इनकी study को क्या बोलते है entomology study of insects is called entomology okay so ये first chapter नो हमारे complete हो गया अगर आपको अच्छी लग रही वीडियो तो पूरी देखो वीडियो और लाइक कर दो वीडियो को comment करो और share कर दो अपने friends के साथ और चैनल अगर subscribe नहीं किया तब subscribe करो अगर already subscribe कर लिया है अगर आपको red color का दिख रहा नहीं आसे तब उसके ब़ुए press करो बट अगर आपको नहीं दिख रहा red color का तो means थोड़ा light color का दिख रहा है ते सूनना निकलता आ है गोल्ड जीतनी मारी यूलूर्री ज्तनी मारी षुल्रिक से निकलती है और यह क्या है इक इन्डियायी गर्रल हेगी應該 जोले। ओके सो फर्स्ट यह प्लेस फ्रॉम वेर इंडिया से सैटलाइट आर लॉंच वह वली प्लेस का नाम पता हो जहां से इंडिया के सैटलाइट लॉंच होते हैं ठीक है यह सैटलाइट ठीक है रोकेट लेके जाता है उपर सैटलाइट ऐसा होता रोकेट काफी बढ़ा होता है आपने देखा भी उगा कई बाद हुआ इसका तो यह प्लेस का है सिरी हरी कोटा अरुनाचल परदेश स्वरी आंद्रा परदेश ओके सिरी हरी कोटा में प्लेस इसकी एपी एपी मिन्स आंद्रा परदेश नेक्स्ट इस स्टैच्व ब्रेव गर्ल ठीक है एक बहादुर लड़की का स्टैच्व है नाम इसका क्या था कनकलता ओके स्टैच्व ब्रेव गर्ल कनकलता हूँ वोज शॉट डैट बाइ ब्रिटिश वाइल ट्राइंग तू होस्त दा नेशनल फ्लैग इन करेंड क्या स्टैच्व इंदिया मुममनन इस बारथ चोड़ के चलिजाओ तो तब इसने क्या फैफ्ला ओ хो फ्लाट टा से ओल्ड़ी किया था ओर इसको क्या कर दिया उन्हें मॉर्ण या ठीक है डाड शोट कर दिया गोली मार दी तो इसका नाम था कनेकल था एंड यह कहां पर स्टैच्टू है जह स्टैच्टू है असाम में और असाम में कोई सी पिलिस पे गोहपूर गोहपूर असाम में इसका स्टैच्टू है clear very good next गांधी जी लिवड एक दिस आश्रम सिच्टूएट ऑन दबैंक्स ओफ रिवर तो गांधी जी यहां पर रहें एक आश्रम में उसका आश्रम का नाम बताना है जो की के किनारे तो इसका आश्रम का नाम यह वाला गांधी जी की पिक्चर हे श्टैच्ट उनका और जो यह आश्रम का नाम है च्ट्रों और सब्मरेन आश्रम कहा च्चेल आश्रम अब सावनसर्ट मार में धwh summer ज़ह गांधी जन्ती कब होती है अभी अभी निकली है ज्यादा टाइम नहीं हुआ मुझे बताने कब होती कौशी डेट बतानी है जैसे 5, 10, 22 ठीक है वो सारी डेट बतानी मुझे कब होती ही गांधी जन्ती कमेंट सेक्शन में इंडिया में गोल्ड माइन कहां पर होती है तो यह प्लेस के नाम है कोलर करनाटका करनाटका में गोल्ड माइन है और यगा के नाम है कोलर फिफ्ट कोश्ण तब չोर हिंदू होली संटर हिंदू के चार होली संटर सैट बाया आदी संक्रा ठीक एक राजा था और उसने क्या किया था चार होली संटर सेट कीए थे जहां पर विजिट करना होता था अपनी मर्जी है लेकिन जो कर लेता था उसको काफी मुहनत थी कि वो प्योर है उसने काफी धार्मिक इन्सान है वो कौंसी कौंसी थी फर्स्ट एक तो री बदरीनाथ ये बदरीनाथ टेंपल है ये माना जाता है किसका टेंपल है लोड विश्नु बगवान का फिर जगनाथ टेंपल जगनाथ उडिशा में बदरीनाथ उत्रकंड में और दुवार का गुजरात में ठीक है ये कृष्णा का है ये भी कृष्णा गही है जगनात बट अलग फोर्म में और चोथी प्लेस थी सिरिंगिरी सिरिंगिरी दुवार का पूरी एंड बदरीनात ओके यह सारी चार प्लेसेज है पूरी ओडिशा में जो जगनाथ टेंपल है पूरी में ओके यह वड़ा यहां Sixth question Javish Town of India इंडिया का Javish Town कौन सा है Javish Town इसको क्यों बोला गया है students सब्सक्राइबān भी इस वी पीपल भी नेट पर कोच्छी के रहा है करे चाहने रहाए टेल apples मट खेसे पर और यहां पर ले गए हैं डिया का होची के रहा हुके केरला विश्या के रिछ है इस्राइल में जैसे पंजाबी माईग्रेट करें दिधर काफी जाओ जा रहे हैं in future घाने वह 我要 कर दो ऑफिंडिya के बिल्कुल सैंटर का साओ है । जय entrepreneurship यहाँ एक लाइन ड्रोख ओ, यहाँ से एक लाइन यहाँ ड्रोख करो, तो देखो, यह वाँ जगा का नाम सेंटर अपर पॉइन पॉइंट कॉन सा है, इसको बोलते हैं, प्लिस का नाम है जबलपूर, और कहा पे यह है, मद्ध्यपृदेश में, MP, MP, मद्ध्यपृदेश, प्लेस का नाम क्या है जबल पूरे जाग सेंटर बिल्कुल सेंटर है इंडिया का अगे एक बजार में इस मार्केट है क्वेरम बंद बजार इंडिया से लार्ज समार्केट रण वर सौली बाए वीमन यह एक मार्केट है बजार है जो सिर्फ फीमल्स ही चलाती है कोई भी यहां पर मैंनी होगा जो इसको चलाएगा में किसी मैं की शौप नहीं है सारी फीमल्स की ही शौप है वीमन की शौप है यहां पर यहां पर शौप कीपर होंगी वह कौन से होगी विमन होंगी फीमल्स होंगी लेडिज तो यह कहां पर यह है इंफाल में मनीपूर मनीपूर नौर्थीस्ट स्टेट इंडिया की मनीपूर इंफाल उसक व्र वर्ल्ट फॉरवल्य प्लtu का नाम था जो फास मार्फ थे बससी एंधा बारिश ओनी एंदि यह वली क्या नाम कि समय आवी सिरा बारिश होती गांगत इंदिय कुलेंज हमें मैंचन रोति कि पहलें पुछी इंदियेंफ क्लू मुशंगते बारिश अ सायों नुकलियर टेस्टिंग साइट को सी जगा है जहां पे नुकलियर टेस्टर हुआ था जा अभी भी होते हैं ओके तो इन 1998 में 1998 डॉक्टर एपीजय अबदुल क्लाम की उन्होंने ध्यान रखा था और रहें हुमारा नुकलियर टेस्ट हुआ था पोकरान में पोकरान कहा है रा प्रकाजस्तान है ओके एलेंगध कोशन दा रूंस ओफ इंडेस वैली सिविलाजेशन सेटी लाइक हडपा एंड मोहिजन दारू देखो हुमारी ने पच्छी सो साल पहले 2500 अगो हमारी सिविलाजेशन दी एक है जिसका नाम था इंडेस वैली सिविलाजेशन यह वाली इ मोहिजन दारू भी सिविलाजेशन दी वहां पर एक प्लेस थी अडपा भी प्लेस थी और यह भी उसके ऐसे ही है सीटी है जो मिटी के नीचे दबगी थी बट अभी जब इसकी एकसलावेशन होई थोड़ा शानवीन की तो यह साइज सिटी नीचे से मिली और इस प्लेस का नाइम बताने वह है काली बंगन यह भी कहा है राजस्तान में काली बंगन ओके काली बंगन यह वह सिटी है कितनी पुरानी है ट्वंटी फाइफ हंडर्ड ऑल्ड पच्छी सो साल पुरानी है ओके आपका सेकेंड चैप्टर भी खतम हो गया थर्ड चैप्टर स्टार्ट कर माना जाता है कि ऐसे होते हैं बट ऐसे होते नहीं है ठीकि सिर्फ लोगों ने सिर्फ सुने देखे नहीं है इनके उपन मूवीज बनी है बट एक्चल में रेल्टी में नहीं है जैसे कि यह वाली हो गया यह बाबाजी यह वाला हो गया वेंपायर टाइप यह थोड़ा लाइक करना है लाइक करना मत बूलना वीडियो को ओके गुड फर्स्ट अ हीूज है यूज हेरी क्रेचर में इस काफी बढ़ा है और उसके काफी सारे बाल है जो कहाँ पे रहता है Himalayas में Himalayas परबत पे रहता है और उसके प्यार यहाँ पे snow में डिखते हैं और इसका नाम क्या है यह ती यह ती यह ती इसका नाम है यह ती और यह ऐसा दिखता है मिस इमेजिनेशन है किसी ने देखा नहीं है लेकिन पैर देखें हैं पैर हों गनशान और पैर गनशान काफी बढ़े हैं ओके टू बीग सेकेंड इब बीदड बीडड बीडड means डाड़ी ड़े ड़ेडड इसको भी बोलते हैं है क्या से वर के रखता है बचाता है इसको खजाने को होते हैं ट्रेशर होते हैं इसका नाम क्या है नूम है इसको गुनूम नहीं बोलना है जी साइलेंट है लिखने में सालर आएगा लेकिन वैसे जी साइलेंट है इसको बोलना है नूम होता है बोलकेशा को बॉलते हैं छोटि हाइट वाला नूम third a man who changes into a wolf like creature after dark to kill humans एक creature का नाम बताना है जो क्या गरता है रात के बाद जब बारान बजने के बाद तो क्या होता है डार्क अंधेरा होने के बाद wolf बन जाता है बेडिया बन जाता है ऐसा पहले इंसान होता है हमारी ऐसा बाद में बेडिया बन जाता है wolf बन जाता है और बाद में humans को इंखाता है इनको vampires भी बोलते हैं यह है वेर वाल्फ यह बोलना है इसको वेर वाल्फ ठीक हो वर वाल्फ नहीं है वेर वाल्फ an unnervous creature ठीक है usually an enemy of a human but sometimes kind too देखो यह भी क्या एक creature है काफी इंसानों को खाता है मारता है बड़ कई-कई बार उनको protect भी करता है नाम इसका क्या है जाइंट ओके जाइंट हो दिखने में ऐसा है और जी देखो लेडी उसके उपर बैठी होई है ठीक है रियल नहीं है उसका statue है पट जैंटली भी इसको मन जादा है कई कई बार मार भी दिता है इंसानों को humans को अ वोटर सर्पेंट ठीक है वोटर सर्पेंट सर्पेंट मीज सांप स्नेक विद नाइन हैड्स कितने हैड्स इसके नाइन यह देख लो नाइन हैड्स हैं अगर इसके सर को काट दोगे तो एक और हो जाएगा जितने मज़ी इसके सर काट लो उतने नियू आ जाएगे अगेन इमेजिनेशन है रियालिटी में नहीं है यह मतलब डूणना कि अपनी रोड पे जाओ और देखो की कहां है यह वहला सनेक हम ने तो देखा नहीं तो इसका नाम है हाइड्रा इमेजिनेशन है मूवी में देखोगे लेकि नौट इन रियल इसका सर्पेंट मेंस सनेक नाइन हैड़े इसके और इसका नाम है हाइड्रा clear very good not a sea nymph name means up परी परी के लो एक देभी के लो कि इसको बोलते है अपसरा अपसरा word is correct for nymph अपसरा अपसरा शुन आपसरा वहां अपसरा है अपसरा मीज ब्यूटिफूल लेकिन दिखने में ब्यूटिफूल तो नहीं है लेकिन फिर भी निम्फ बोलाई सको अपसरा who sings वो क्या कता है गाना गाती है beautifully बहुत अच्छे and lures passing ships to destruction और जो साथ में ships आएंगे ठीक है समुंदर में होती है sea में ocean में और यह देखो singing कर रही है अवाज इसका sound eco-produce कर रही है जो भी ship आएगा समुंदरी जहां जाएगा उसको क्या करती है destruct कर दती है सारा तबाह कर दती है इसका नाम क्या है siren okay siren clear seventh a huge eagle like bird ठीक है eagle eagle की तरह एक bird है which can carry off an elephant for food जो हाथी को भी खा जाती है okay किसको elephant को elephant को भी खा जाती है इतनी बड़ी bird है eagle है यह देए इसकी picture और इसने elephant को उठाया हुआ है खाने के लिए ठीक है इसको transport नहीं कहती है खाने के लिए उठाया हुआ है इसका नाम कह है rook are you catch rook okay too dangerous eighth एक creature with the body of snake ठीक है बोड़ी इसकी कैसी है snake की तरह एक dragon's tail push उसकी है dragon की तरह and third उसकी wings भी है ठीक है यह wings भी बने हुए है और क्या करती है देखती इतनी जहरी ली तरहा कि वैसी इन्सान मर जाए इतना dangerous देखना है okay इसका नाम क्या है बैसी लिस्क okay what is its name बैसी लिस्क okay okay so students हमारा third chapter भी complete हो गया now last chapter just और इसके scientist में इसमें वह भी हम करेंगे पढ़ेंगे इसमें scientist के बारे में so great scientist scientist कौन होते है students scientist होते है a person engaging in a systematic activity ठीक है activity इनकी जाती है systematic होती है means इन्होंने एक पुरी theory पढ़ी होती है उसके उपर experiment करते है so knowledge that describes and predicts the natural world जो हमारा natural world है दुनिया कैसी है वह हमें दिखाते है invention scientist करते है discovery scientist करते है तब person may be export वह export भी होसकता है किसी एक field में जा more than one field of science okay science में export होते है एक field में कैसे ही chemistry में और जहां chemistry of dix दोनों में export हो सकते है और यह है Dr. Hargobin Khurana दोनों के बारे में जाने के कौन है और क्या इन्होंने क्यों इनको Nobel Prize मिला वह अपी जाने के first a name the scientist who won't Nobel Prize in chemistry for chemical dynamics and osmotic pressure ठीक है कि scientist का नाम बता है ना इसका जिसको Nobel Prize मिला हुआ है chemistry में okay for chemical dynamics and osmotic pressure इसने osmotic pressure find out किया था and chemical dynamics यह सारे अगर समझाना चाहूं तो मैं आपको समझा दूँ लेकिन अभी आपके level था नहीं है यह सारे आपको पता जालेगा around 9th or 10th class में कि osmotic pressure क्या होता है chemical dynamics क्या होता है मैं भी उससे व्यादर time लग जाए लेकिन nobel prize बिता देता हूं किसको मिलता है students nobel prize मिलता है जिसने कुछ अच्छा किया हो काम यह nobel prize नेम आया Alfred Nobel से Alfred Nobel ठीक एक scientist का नाम था जिसने dynamates बनाया बारूद बनाया जो blast करने वाला और इसको सारी इंदगी लोग कहते रहे कि बड़ा गंदा इंसान है बिल्कुली बच्छा नहीं इसने boom बनाया है okay boom dynamics बनाया थे underwater mines मनायी पानी में वी boom चल जाएगा वैसे बना दिये पहाड तो होने के लिए बना दिये पर लोगों को लगा से एक charity trust open की और बोला कि जो भी इंसान science में अच्छा करेगा chemistry में अच्छा करेगा physics में अच्छा करेगा bio में अच्छा करेगा तो उसको क्या करेगा price मिलेगा कितना price मिलेगा 10 lakh 10 lakh में भी euro मिलेंगे 10 lakh euro क्रोड़ों 10 to 20 क्रोड़ों मिलेंगे per person सो काफी अच्छा है निसान था लेकिन जब तक जिंदा था लोगों उसको बुरा है गयते गए so noble prize बता दिया history उसकी मेंने so chemistry में मिला था osmotic pressure finder करने इसका नाम था Jacob H. Wendhoff Jacob H. Wendhoff ठीक है यह इसकी picture है थोड़ा tough name है एक दो बार repeat करना याद हो जाएगा name the scientist who nobel prize who won nobel prize in chemistry again chemistry में इसको मिला for discovery of elements like radium and polonium तेक जो radium and polonium है ना दोनों क्या है radioactive element है radioactive elements कौन सोते है जिनसे हमें क्या सकता है cancer हो सकता है okay disease हो सकता है skin cancer so इसने दोनों radium and polonium find out किया name इसका क्या था Mary Curie okay इनको भी काफी सारी लोगों ने घालियां दी बिल्कुल support ने मिला इन्होंने बुला कि इसने तो cancer जो विमारी काफी dangerous वो पैदा करने वाला कोई substance ढूंड लिया है okay इसके बार इसी से ही लोगों का इलाज हुआ था cancer का काफी अच्छी चीज़ थी लेकिन लोगों को पता नहीं था इसका जूज क्या है कैसे साही त्रीके में जूज कर सकते है अभी इसका यूज यह होता है काफी scientific research में and hospitals में okay Mary Curie और यहां पर इसने name दिया Polonium क्योंकि यह Poland की रहने वाली थी Poland इसका नाम आया Polonium Next question Name the scientist who won Nobel Prize in physics in 1930 for scattering of light यह इंडियन है students एक इंडियन है इसका नाम नेम क्या है Dr. C. V. Raman okay पूरा नाम है इनका चंदर शेकर वेंकटर रमन लेकिन मैंने पूरा नाम लिखा नहीं काफी बढ़ा था मैंने छोड कर दिया C. V. Raman okay चंदर, शेकर, वेंकटर रमन यह इनकी पिक्चर है और इनका बर्त हुआ था पाकिस्तान में मुल्तान में ठीकिन मुल्तान पाकिस्तान में लेकिन बाद में इंडिया में शिफ्ट होगे थे फिर इंडिया से चलेगे यह अमेरिका और अमेरिका जागे इनको यह प्राइज मिला okay Nobel Prize then name the scientist who won Nobel Prize in chemistry, again chemistry मिला इनको in 1926 for work in dispersed systems dispersed system पे work कने के लिए इनका नाम क्या था Deodor Swetberg Deodor Swetberg okay name the scientist again Indian एक आ गया okay Indian वारे इंपोर्टन्ट है जो इंडियन है न यह इंपोर्टन्ट है madame Marie Curie important है यह याद रखना exam में आने के चांज से जाता है name the scientist who won Nobel Prize in medicine the Y means biology में इन्होंने किया in 1968 for interpretation in genetic code genetic code क्या होता है students हमारे genes होते है genes means जो हमारे parents से हमें characters आए सो वो उन में interpretation की थी तोड़ा changes किये था बताया था कि कैसे कैसे होता है नाम इनका क्या था Hargobind Das Khurana Hargobind Das Khurana name the scientist who won Nobel Prize in medicine for in 1994 for discovery of G protein इन्होंने क्या find out क्या है name क्या था इनका Alfred Gilman ओके और दिन्होंने Nobel Prize charity trust start की थी उसका नाम था Alfred Nobel इसने जो किया इसका नाम है Alfred Gilman next question name the scientist who won Nobel Prize in chemistry in 1947 देखो students आप एक और question last question 1947 में भारत को क्या हुआ था कोवसा day celebrated करते हैं independence day जा Republic day ठीक है हमें independence 1947 में मिली थी जा हमारा Republic Day था ठीक है मुझे बताना comment section में फोर इसको क्या मिला था chemistry में for investigation plant products of biological importance ठीक है plant products कुछ मनाय थे इन्होंने find out किया था investigation की थी नेम इनका Sir Robert Robinson Sir Robert Robinson और आज का last question last but not the least very important name the scientist who won Nobel Prize in physics in 1926 for discovery of sedimentation equilibrium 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 steady को होती है जिसमें ना तो कुछ ज्यादा होता है यहां पे steady होती है सीधी होती है ऐसे move नहीं करती है move नहीं करेगी नाम इनका कहता है Jean-Baptiste Pairing Jean-Baptiste Pairing Okay students So this is the end of today's video जिन्होंने नहीं subscribe किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लो और लाइक कर दो वीडियो बिल्कुल मत बूलना कमेंट करो जो मैंने कोशन को पुशे है और शेयर को अपने फ्रेंड्स के साथ और वो भी कमेंट करेंगे फिर Okay See you next video Bye Bye students Take care